पहरत और और अस्टेलिया की टीमेट टेस्ट क्रिकेट में आमने सामने हुई थी और उसके बाद एक लंबे अर्ष्टेलिया ने भारत पर डॉमिनीट किया लेकिन साल दो जार एक के बाद भारत और अस्टेलिया के बीच में अलग तरीके की राइविद्धि शुरू हुई और इसके बाद धीरे भारत में डॉमिनीट करना शुरू किया और आज हाला दिया है कि दोजार एक के बाद से साल 2023 आ चुका है एक नई सीरीज का आगाज होने जा रहा है और पूरी दुनिया में इस सीरीज को लेकर चर्चा है इससे पहले भारत और पाकिस्दान की तीम है इसी मुद्व ऐसी पर सुच्छें की तइनल्पूर स्टेरिया खिलतक हैं लकार से को आब मुस्द्व घ्रशह के दिया और आट की प्राक्टिस मैंच जीड़ने से भेतर है कि वह अपनी तैयारिए 6-7 हा बात को नेकर हमारी खिर एक्स 머eing सोचते हैं और सब्सक्राइब करें और साथ राजकमा शर्मा जी विराट कोड़ी के कोच और डेली टीम के पूर कोच हमारे साथ जुड़ चुड़ चुके हैं जीतने का सिंसला ठामा भारती टीम और इसके बास से पीछे मुणकर नहीं दिखा गया है अगर इक सीरीज में बहुत मुश्किल होता है कि कौन सी टीम किस पर भारी पढ़ने जा रही है कैसे आप देखते हैं ऑस्टेलिया और इंडिया की जो डाइवल ली और जिस तरह से ऑस्टेलिया नहीं आकर प्राक्टिस मैच खिलना जमाना किया उनका है मानना कि वह बहुतर तरीके से तैयारी अपने के इंद्वाजों के साथ कर सकते हैं देखिए एक तो साफ बात है राजीव कि ये दो टॉप राइवल्स है इस समय अंतर राश्ट्र क्रिकेट में पहले जमाने में जो इंडिया पाकिस्तान के हम लोग बात करते थे वो अब इंडिया उस्ट्रेलिया हो गया है दोनों टीमों का की कोशिश ही होती है कि वो नंबर एक टीम बन जाएं किस तरह से हो मैचस को जीते और यह जो राइवल्री है यह तैस मैचस में अब तो यह हालत हो गई है कि भारत नहीं केवल घर में जीतने लगए पर उनके घर में भी जाकर हम लोग ने मैचस जीतना और प्रंसा जीतना चुरू कर दिया है तो यह बहुत बड़ा परिवर्टन देखनों को मिल रहा है भारती टीम से दोजारे के कैसा बेंचमाफ था या तिरे कैसा टर्निंग पॉइंट का अंतरा चिपर किसमें भारत के लिए यह लगने लगा हरे खेजारी को तो अस्ट्रेलिय बनाना हर दिन नब्य ओवर में वो एक बहुत बड़ा काम था और उसके सामने नहीं केवल इंडिया पर हर एक टीम जो है वो विफल हो जा रही थी पर दो आजार एक से वो चर्णिंग शुरू ही जिसके वज़े से अब हम एसे सिती में पहुंच गए हैं क्योंकि हमें लग क聊ता हूं तो नहीं बार प्राइवलर इत्नी और राइवर्ट बाहर जाता है इद आ उस्ट्रेलिया खेलने के लिए जब आस्ट्रेल यहाँ पर आती है तो इक्दम तुब विफरीट होती हैं जो टेस्ट माचेह होंकोई मानना है कि यहां पर जोभी प्राइकोसमाच होगा वहाँ पर आप सपार्ट प्रिकेट ढेंगे पर बिक्ट समधिक मैं की तयारी करने के प्रैक्टर्स कि मैंच में कुछ इस तरह नहीं कि च्छनी घरत्बाजी के खिलाफ और इसी लिए ज्यादा बेहतर तरीके हो जाते हैं आज में एक इंट्रीव पड़ आथा एंड्रीव मैक्डॉनल्ड जो उनके हेड कोच अंका कहने कि जो अंडर कट करके स्पिन आता है उसके लिए वो ज्यादा त्यार हो रहा है कैसे आप देखते हैं जो एक तरह से बिल्डप शुरू हो जाता है इंडिया उस्टेल की और जहां तक ऐस्टेलिया के बात है उन्होंने मना किया जो फ्रेक्टिस मैच कहले से तो बहुत हद तक ठीक भी है क्योंकि अगर आप कभी भी देखें जब भारत उट-फरिका जाता है निवजिलेंड जाता है तो वहां पर ऐसा ओपोजिशन दे दिया जाता है जो कि आप touring team के against अगर आप run बनाते हैं या विक्टे लेते हैं तो आपका chance होता है Indian team में आने का लेकिन अब वो culture बदल गया है अब जो visiting team को आप उस तरह के wicket नहीं देना चाहते जो आपको उनको आगे test match में मिलनी वाली है और यहाँ पर rivalry बहुत बड़ी है क्योंकि दोनों ही number one और number two teams है सभी जानते हैं कि बहुत intense series होने वाली है यह और यहाँ पर कोई भी एक box भी खाली नहीं चोड़ना चाहता तो उसी taking the box में यह भी important है कि हम अपनी जो हमारी strategy है जो हमारी planning है वह हम उनको ना बताएं और बहुत अच्छे से homework करके आये हैं वह लोग इस बार बहुत अच्छे prepared team है और full-fledged team के साथ वह आ रहे हैं तो उन्होंने उनका decision कुछ हट ठीक है कि वह practice match नहीं खेल के अपनी अपनी practice करें और सब्सक्राइब बहुत जादा चर्चा इस बात को निकरें कि साल 2023 तीम आ रही हो लगवग वैसी ही ताकत पर टीम है जैसी 2001 जब आई ती वॉक की कफ्तानी में कैसे आप देखते हैं वाकिए आपको लग रहा है ऑस्टेलिया दंखम नजर आ रहा है 2001 में तो चलिए चलोती देखे भारत को नहीं नहीं राजी उस तीन की बात अलग थी जिस तरह की वह टीम थी उस तरह की टीम बनना या पर तयार करना में सालों साल लग जाते हैं मुझे लग रहा है इस तीम में तो चंद ऐसे खिलाडी है जो इस समय संगर्ष कर रहे हैं संगर्ष ऑस्ट्रेलिया का उपर से शुरू हो रहा है डेविड वार्नर का फॉर्म उस तरह का नहीं है उस्मान खाजा ने पांच य च्छे टेस मैच खेलें अंतिन टेस्ट मैच म उन्हें खेला नहीं है मुझे लगता है कि इस टीम में कई सारे कई सारी कमजोरियां मुझे नजर आ रही है जिसको भारत निचित रूप से एक्स्प्लाइट करेगा मानता हूं कि उनकी जो बोलिंग अटैक है विशेश करके पेस बोलिंग अटैक काफी अच्छी है जॉश बोलिंग अटैक में नजर नहीं आ रही है एक मिकल्स स्विप्सन है जो भारत की कंडिशन में को लेकर आना एक काम नहीं है ऐसे स्पिनर चाहिए जो लंबे लंबे स्पैल आक्यूरेसी के साथ डाल पाएं और जो जो होना चाहिए जो धार होनी चाहिए वह मुझे इस बोल सब्सक्राइब को बहुत सब्सक्राइब कर दिया कि बिल्कुली नहीं की तीम बहुत शांदार टीम थी बहुत ही बैलेंस टीम और उसमें सुपर स्टार्स थे यह ऐसी तीम है जिसमें सुपर स्टार्स इन मेकिंग है प्लेयर्स बहुत अच्छे है अगर आप बोलिंग साइड देखें तो बोलिंग अटेक बहुत ही शांदार है तीनों फास बोलर वर्ल्लक्लास फास बोलर है उसके उपर नैथन लायन है उनके पार एस्टिन एगर है तो खुल मिलाक है कि यह काफी स्ट्रॉंग टीम है जो एक बहुत वेरी वेल प्रिपेर्ड होकर आई है काफी होमवर्क किया है इस टीम ने और भारतिये कंडिशन्स को आईपेल में खेलने की वज़े से ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स बहुत अच्छे से जानते हैं और अब समझ चुके हैं कि भारत में किस तरह के क्रिकट खेली जाती है किस तरह का वैदर होता है तो यह सारी चीज़ें अगर आप करें तो एक स्ट्रॉंग टीम है और एक अच्छा मुकाबला होगा इस सीरीज में आप बिल्कुल भी लाइडली नहीं ले सकते इस तीम को यह कहकर कि इसमें एक्स्प कुलनी को खिला गया फिर एक मैच में कोई और खिला इस वार आपका बॉलिंग अटैक कम से कम स्टैब्लिश्ट है बैटिंग में चलिए माल यह सचें राउज रविट वीवे स्ट्शन से कंपेर नहीं का सकते बड़ और अगर बैलेस के लिया से जाए तो शाहिए दो जार हमारे टीम में थे उस समय कि गेनबाजी तो कि अनिल कुमले वो संटला में नहीं खेल रहे थे इंजिरी थी उनको अर्वजन सिंग को लाए गया था वो एक न्यू कमर थे पर उस टीम का भी बैलन्स और और जहां तक मुझे याद आ रहा है कि हर टेस्ट मैच में एक नया स् इसा नहीं था कि हर एक विकेट वो रैंक टर्नर थी जहां पर थर्ड डे से के एंड में थर्ड डे से टर्म बॉल टर्न करना शुरू कर रही थी तीनों टेस्ट मैच हुए थे मुंबई कैलकेटा और और कुछे नहीं में पर यहां पर जो मुझे नहीं कि तैयारी इसकी और अच्छा पदर्चन किया है पिछले टेस्ट मैचेज में उनके भी इमर्जिंग स्टार्ग जैसे के रात कुमार ने कहा पर अंत में अगर हम पूरे कंपोजिशन को देखेंगे तो भारत के लिए भारत में टेस्ट मैच जीतने के लिए बहुत जुरूरी है कि आपके पास क्वालिटी स्पिनर्स होने चाहिए जिनको अनुभव वो टेस्ट मैचेज में बॉल डालने का इसलिए मैंने का कि नेथन लाइन के लावा और कोई मुझे ऐसा गेन बाद नजर नहीं आ रहा है अगर एक प्रॉमिसिंग लेफट आम स्पिनर है पर प्रॉमिसिंग स्पिनर जोश रेजलवूड मिचल स्टार्क और नेथर लाइन यहीं चार आपके बोलर्स हैं जिनको बहुत गदा मेहनत करनी होगी कैमरन प्रीन पहला टेस्ट मैंच वो खेलेंगे नहीं और वेलेबल नहीं है मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत इस समय भारत के पास थोड़ा ए बात करें क्योंकि वह सिरीज बार बार हम इसलिए जिकर करते हैं वहाँ से इंडिन क्रिकेट की जो तस्वीर बदी वर्ल्ड क्रिकेट में ऑस्टेलिया को हराने वाली टीम सामने आई और उसके बाद एक लंबा सिलसला उसके बाद आगे मैं बात करूंगा कि क्या रहा उसक हैं आपके पास कैसे आप देख रहे हैं इस बार की भारती बॉनिंग लाइनप को दो जार एक के पेच्छा क्या ज्यादा बेदर बैलस दे रही है भारत को देखें राजीव अभी भी भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो सोचने की होंगी जैसे जस्प्रीद बॉमरा कितने फिट हैं और अगर आप सिराज और शमी खेलेंगे तो हर कोई जाना है और अगर आप सीविंग फ्रेंडली हैं नार्पुर में तो आप उमेश यादों खिल कि इस तीन क्वालिटी पास्ट बोलर्स हैं और तो हम वह तो नहीं अपोर्ट कर सकते हैं कि हम ग्रीन टॉप विकेट बनाकर और यहां पर राजीव एक छोटा सा मुझे कंसर्न अभी रविश जड़ेजा को भी लेकर है क्योंकि वह लंबे समय के पास्ट बाप्सी कर रहे ह और वो किस तरह की फॉर्म में है किस तरह आप राज्मादर राजी ट्रोफी में उन्होंने आठ विकेट लिए हैं पहले इनिंग में एक और दूसरी में साथ कामिलाडू जैसी स्टॉंग पीन फिला और फिर कल्चूर का फिटेस्ट तो अनागपूर में बहुत आसानी उन उन्होंने विकेट लिए हैं लेकिन इंटरनाशनल फिकेट में और तूसरेलिया के खिलाब वो वापसी कर रहा हैं तो वहां थोड़ा सा बैक उथा माइंड उनको होगा कि कितनी वो अच्छी पॉम में है या कितनी बच्छी उनकी प्रिपरेशन है अच्छी बात है कि वो जरूर एक प्रूविन बोलर है और भारतिये कंडिशन में बहुत इंपॉर्टन होगा देखना कि कौन बेटर बोलर है नैथन लायन या अश्विन एक बहुत हेल्दी कॉम्पेटिशन बहुत अच्छा कॉम्पेटिशन नहीं सीरीज में देखने को मिलेगा जो मैं देखना लग रही है भारत की भी बोलिंग अटेक के हिसाब से अगर आप देखें तो राजीब बिलकुल एक शांदार मुकाबला होने की मुझे तो पूरी उमीद है इस सीरीज में सब्सक्राइब जो वर्चस्ट की लड़ाई चुरू होई 2001 के बासे में आकड़े आपको बतानो 2001 की जो सीरीज की दो एक से भारत नहीं जीती फिर अगली सीरीज होई 2003 फिर सीरीस एक-एक से बराबर रही है बड़ा इंपरिटन है यह है कि हम अस्टेलिया में जाके सीरीज बराबर करके है ऐह एतियासिक जो टेस्ट मैस का एडिलेट का ह double 2004 पाँच में दो इक से उस्टेलिया ने सीरीज जीता फिर दो साथ आठ में ऑस्टेलिया ने to ऐसके बाद हम आते हैं जो जार आठ नो में तब भारत ने दो शून से सीरीज जीता अपनी सर्दमी पर उसके बास से 2010 18 फिर भारत ने सीरीज से पर पिर ऑस बाद से धृए पीछे मुण के लिए देखा है पिर इंडिया जब ऑस्टेलिया आई तो चार शून से हमने उनको अरा दिया तो कुल मिनाकर यह वह से वर्सा चलता रहा दोजार चौदा पंद्रा में ऑस्टेलिया दो शूने से सिरी जिता भारत ने फिर दोजार सोड़ा सितरा में दो एक से लिए तो कुल मिनाकर अभी जो पिछले 20 सालों का हम रिकॉर्ड देख रहे हैं हमारा हमें हमने ऑस्टेलिया को जाकर उनके घर पर ज्यादा रहा है बलस्वत ऑस्टेलिया हमारे आप राकर सिरी जीत पाया क्या यह वर्च्टेलिया लड़ाई में क्या भारत 20 साल में में बहुती मजबूर टीम थी जब आउस्ट्रेलिया आई थी भारत तो यहां पर वोस्टांटला भारत हार गया था उसका बहुत बड़ा कारण यह था कि एक दो टेस्ट मैच जहां तक मुझे याद आ रहा है वो ग्रीन टॉप में खिलाया गया था पता नहीं किस कारण से और इसी वज़े से आउस्ट्रेलिया वो टेस्ट मैच जीद गया था रात्तुमाज जी हसरे उनको पता होगा कारण क्या है था नाकूर की विए बहुत सुर्किया बनी थी उसके बाद तो मुझे याद एक समय तो ऐसा था जब भारत में आउस्ट्रेलिया को हम लोगों ने चार सूने साहराय था ये दोहजार तेरा चौदा की बात है और अच्छे विक्टों पर हम लोगा नहाराय है और उसके बाद मुझे लगता है कि दोहजार दस के दोहजार चौदा पंदर के बार जब भारत बाहर जाने लगा ट्रावल करके आस्ट्रेलिया में खेलने के लि ऐसे ह rim को भारत को बास काटा तो के था हो इस थाम एक बारत क्रावम के लिए कि आंपी में स्ट्रेले शन्ट्राउंग के यह यह दोत चांगट प्लैटपॉम है यह दिखाने के लिए कि टास्ट मैच आप क्या होता है अगर हमें टेस्ट मैच्च को नंबर एक फॉर्मैट पर रखना है तो बहुत जुरूरी है कि आप कंडिशन उस तरह से बनाए जहां पर फुल फ्रेजर तीन-चार दिन का टेस्ट मैच्च हो और मैं मानता हूँ कि हमें विकेट स्पिन फ्रेंडली बनानी होगी पर स्पिन फ्रेंडली विकेट का मतलब यह नहीं है कि आप पहले दिन से ही रैंक टर्नर बना दे मैं यह चाहता हूँ कि भारत पांच बोलर्ग साथ मैदान में उत्रे तीन स्पिनर्ग भारत के पास होने चाहिए और दो तीम बोलर्ग होने चाहिए थर्ड डे उनवर्ज ये सेकंड अंड अट अफ एंड फिन दे थर्ड डे ऑनवर्ज में बाल टर्न करने लगती है शाफ टर्न भी होता है कि एक करते मिल्ली कैंग एक LeungLING के लिए सब्सक्राइब जादा जादा अच्छा रहेगा हमारा प्रेपरेशन भी हमें हमें वह वह आसान वाला रूट लेना नहीं है तभी हम नंबर एक बनेंगे तो नहीं हमारे साथ आस्टेलिया से रिदिंदर सिंख सोटी भी चुड़ गया है और हमाप किज़े का चड़ने के उससे कि चश्मा लगा रहा लगा रखा रखार बजला कि प्रैक्स आस्टेलिया को करेंगे सारी जो गुप्त बाते हैं वह आलक अलक विकेट के बारे में बत अजीब सी बात है अब जो इनका स्टेटमेंट ऐसे आया है बिकॉज हर टीम चाहती है कि वो प्रैक्टिस करें अक्लिमिटाइज हो लेकिन जी हाँ फिर भी आप ऑस्टेलिया को हलके में तो आँख नहीं सकते हैं टीम तो ये बड़ी है और हमने देखा है कि भारत में भी अच्छा खेली है अगर हम हिस्ट्री उठाके देखें तो यहाँ पे इंडियन टीम हाज टू प्ले टू दियर बेस्टेंचल और इस समय जिस तरह हमारे लड़के राजी परफॉर्म कर रहे हैं अगर हम अपनी परफॉर्मेंस को कंटीन्यू रखेंगे ऐसे ही में हिनत करत हैं तो वो कॉंफिडेंस है वो जो मनोबल है वो तो आपको अटोमेटिकली बढ़ा होता है क्योंकि परफॉर्मेंस आपके पीछे है तो जी हां बड़ी सीरीज है राजीव यह और मुझे पूरा भरोसा है इंडियन टीम विल लीव नो स्टोन अंटरंड यहाँ पे ऑस्ट को दो तीन बार हरा दिया टेस्ट मैचेस में वह काम ऑस्टेलिया इंडिया आके नहीं कर पाई है क्या आप देखते हैं क्या उस्टेलिया बैटिंग स्पिनस को टैकल नहीं कर पाती उनके पास एक स्वीप शॉट होता है उसके लावा टेक्नीक नहीं होती नंबर एई कितना आप इंपोर्टेट देख रहे हैं जो एग्रेसिव नेचर है जो इंग्लेंट से कॉपी करने की बात उस्टेलिया कह रहा है बहुत अच्छी बात है अगर उन्होंने सीख लिये इंग्लेंड से क्योंकि इंग्लेंड ने जिस तरह जाकर पाकिस्तान में क्रिकेट लि वह देखकर बहुत अच्छा लगा कि एक सब्कॉंटिनेंट से बाहर की टीम आके सब्कॉंटिनेंट में इतना शांदार प्रदर्शन करें और भातिये प्लेयर्स की जहां तक बात है भारत ने बहुत अच्छे से डैप्ट किये थी और इसलिए वह बहुत सक्सेस्फुल भ लेकिन वह बहुत अब इसलिए और इंडिया में अगर आपको टिस्माइब जीतना अगर वोम टीम को हराना अगर आपको 20 विकेट लेने तो आपको लोग वालिटी स्पिनर्स चाहिए होते हैं तो वहां पर कहीं नकरें ऑस्ट्रेलिया थोड़ा लाग करता है और वहां पर एड्वांटेज भारत को हो जाता है क्योंकि भारत के पास क्वालिटी स्पिनर्स हैं यहां पर जड़ेजा की जोड़ी को खेलना पार्तिय विकेट्स पे जहां पर कि हमें पूरी आशा है कि सेकिंडे तो कम से कम टरन होना शुरू होई जाएगा वह आसान नहीं होता तो यहां पर बिल्कुल डिफरेंट कंडिशन होंगी डिफरेंट टाइप की बोलिंग होगी तो वहां पर एड़्ेस्ट करना के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है जिस तरह से इंग्लेंड को कॉपी करने की बात कर रही है आपको लग रहा है वाई नेचर ही एग्रेसि खेलता आ रहा है उनको किसी और टीम को कॉपी करने की जरूरत नहीं है अलग माल जो बनाता आया है उन्हीं ने शुरू किया था तीन सावा तीन सो बनाना एक दिन में के पहले कोई सोच भी नहीं सकता था तो मुझे लगता है कि उनका अप्रोच वही होगा जो इतने सालों उनका प्रयास ही रहता है कि तेज-गतिज रन बनाया जाए जो उनका अग्रेसिव अप्रोच है उसी प्रकार से वह यहां पर भी आएंगे खेलने के लिए उनके इंटेंसिटी जो है वह हमेशा से एग्रेसिव क्रिकेट खेलने के ही रहती है और गेनबादी मी वही है और ह फीलिंग लगाई जाती है पेज़ बोलर्स के अगर उस तरह से हम लगाएंगे वहां पर आपको मिलेगी वह चांसे बहुत कम हैं आपको कई बार अंकन्वेंशनल फील्ड लगानी होती है ज्याद आपको कटर्स इस्तमाल करना होता है आपको शॉर्ट मिट रखना होता है लगता है इसे सब को फील्ड सजानी होती है क्योंके बॉल कई बार यहाँ फसकर आती है अगर आप फेंड़ बोलर्स और ने वहां पर आपको यहाँ पर गटी परिवर्तन करते हैं सबसे और तो उसी सब को शॉवारिय कर रहा होगा कि किस तरह से दबाव बढ़ाएं जा सक और एक जो एरिया है जहां पर उस्ट्रेलिया एक्स्प्राइट करना चाहेगा वह है विकेट कीपिंग स्लॉट राजीव रिश्व पंत का नहीं रहना आई होप के जादा कि कमी नाम ना खले भाते टीम को पर वह एक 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 इंपक्ट प्लेयर है जिन्हों ने अचावी बदल दी है भारत के लिए तरफ बैंगलूरू में लगाया हुआ अपना भारत ने अपना लगाया नागपूर में तीन दिन का भारत भी शायद उतना ही इंपॉर्डेंट समझ क्या में चार में से तीम है जितना है जी आ रजीव देखिए प्रेशर तो लाजमी है और होना भी चाहिए क्योंकि अगर आप कंप्लेसेंट होंगे आपको लगेगा आपको मार्ग दे देंगे प्रतिदोंदी टीम को तो वह भी गलत होता है तो थोड़ा बहुत प्रेशर जरूर अच्छा ही होता है और यहां पर भातिय टीम का मुझे ऐसा लग रहा है रजीव एज है बड़ा एज है जरूर ऑस्टेलिया के पास कॉंपुटेटिव टीम है जैसे भी साबा ने बैटिंग लाइन अप को गिनाया बहुत जबर्दस उनका बैटिंग लाइन अप है बट पेसिंग इंडियन स्पिनर्स ऑन इंडियन विकेट्स रजीव यह असान नहीं है अभी राजकुमार जी ने बहुत बड़ी बात की जैसे वो स्पिनर्स की बात कर रहे थे उनके पास नेथन लाइन है जबर्दस पिनर है लेकिन आप इंडिया में यही चाहेंगे कि स् और भारत के पास वो है लेकिन आस्ट्रेलिया अमूमन नेथन लाइन पूरा दिन बोलिंग करते हैं दूसरे एंड से सीमर डाल रहे होते हैं और वहाँ पे हम बड़ी मात दे सकते हैं आस्ट्रेलिया को क्योंकि हमारे पास शांदार स्पिनर्स हैं अब कौन खेलेगा यह त करते हैं तो डेफिनेटली इंडिया के पास बड़ा मौका है इस सीरीज को जीतने का अब बताइए कौन कौन स्पिनर खेलेंगे तीन स्पिनर आपके इसाथ से कौन रहेंगे तीम में सोडीजी जवाब दीजिए आपके जॉब को खत्रा है उसा बागे होते हुए मैं डिरेक्ट कुछिन पूछ रहा हूं राजीव आपके बिहाफ से सोडी जी को बढ़ाइए तीन स्पिनर कौन खेलेंगे भारत के तरस से ग्यारा में जा चुकिए है कि इंडिंग टीम में अप्रा कैम लगा है लाकपूर में वाइड बॉल ज्यादा खेल दे लगबाग एक सवा महिन हो गये थे क्या एक बड़ा रिजन आप देखे नहीं रेड बॉल से तोड़ा एड़ा हो जाए जो हमारे जो प्रेस है यह इस वज़े से कै हां बहुत अरूरी था क्योंकि इतने दिनों से भारत सिर्फ वाइड बॉल क्रिकेट खेल रहा है कि पहले हाला कि वांग्लदेश में आपने टेस्ट मैच खेले हैं पर वो कॉलिटी अलग थी विकेट अलग थी इसलिए बहुत अची बात है कि जहां पर पहला टेस्ट मैच के लिए अपने इंपुर्ट देना कि उनसे बड़ा बहुत चंद हमारे भारत में उस पकार के टेस्ट मैचेज टेस्ट क्रिकेटर हमें देखनों को मिले हैं तो जो भी खिलाडी है इस समय ज़रूर चाहरे होंगे उनके ब्रेंस को पिक करना ताकि उस तरह से तैयारी करें आने वाले टेस्ट मैचेश के लिए और पूरी कपूरी शंक्ला के लिए और एजबाट स्किल को भी पकड़े राजमा सर चलते चलते क्योंकि 2001 में जो राहु रविट और विविस लेक्ष्पन ने किया वहर किसी के जहन में आज भी है बिलकुल राजीव बहुत शांदार जो उन्होंने खेली थी और उसका कोई नहीं बुला सकता हमारी जनरेशन तो नहीं बुला सकती उस पारी को और एस इस राहु जर्विट बहुत ही एक शांदार वाल ऐसे नहीं उनको नाम दिया गया थे एक शांदार बल्लेबाज से तीन नमबर पर जिस तरह वह पारी के कहलते थे टेस्ट मैचे में वह बहुत ही दर्शनी होता था आप हट नहीं सकते थे टीवी स्वीन के आगे से जब वह बल्लेबाजी कर रहे होते थे तो यह सारे इंपुट्स वह बार्ती यंक्श्टर्स को भी देंगे और उनको जरूर उसका लाब होगा बहुत बहुत शुक्रिया राजमासर आपका सभावाई आपका हमारे साथ जुडने के लिए तो ऑस्ट्रेलिया भारत की सरजमी पर अपने पावर अचुका है कैम चुरू कर दिया है उन्होंने प्राक्टिक सेशन शुरू हो गए और धीरे-धीरे टेस्ट मैच की उल्टी जी चुके हैं और अगर हम ऑस्ट्रेलिया के खिलाव टैसरी जीते हैं और इसके बाद जीते हैं देख बात को कि लिए हम ना सिर अपनी धमत का हैसास कराएंगे बलकि यह भी दिखाएंगे कि और फॉमेट में हम एक तीम के रूप में किस तरह से प्रोग्रेस कर रहे हैं त तो आज की हमारी इस खास शर्टा में पहला रता हैं